Hello friends, welcome to the YouTube channel study record. Friends, आज हम डिस्कस करने वाले हैं 21 अप्रैल 2019 के Current Affairs के ऊपर। फ्रेंड्स, हम लोग Current Affairs पर इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो Current Affairs का वेटेज है वो 10 से 15 क्वेश्चन हर एग्जाम की शिफ्ट में Current Affairs से पूछे जाते हैं। और अब जो Current Affairs का वेटेज हो गया हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया, इसलिए फ्रेंड्स हम Daily Current Affairs पर डिस्कस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने पहली बार इस चैनल पर विजिट किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और इस तरीके के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। और फ्रेंड्स, मैंने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दी है, आप टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ अवेलेबल मिल जाएगी। फ्रेंड्स, आज का सेशन हम डिस्कस करने वाले हैं Current Affairs के ऊपर 21 अप्रैल 2019 के। लास्ट वीडियो में हमने क्विज के क्वेश्चन को देखा था, उसका आंसर हमें डिस्कस करना था। तो क्विज का क्वेश्चन था, हाल ही में मंगल बेस वन सिमुलेटर सेटअप किस देश में स्थापित किया गया? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चीन। चीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सभी लोगों ने कमेंट बॉक्स में सही आंसर किया है। चीन के गोबी रेगिस्तान के बीच में एक मंगल बेस सिमुलेटर है जो स्कूली यात्रा पर आए किशोरों के बीच लोकप्रिय है और पश्चिमोत्तर गांसू प्रांत में बंजर पहाड़ियों से घिरा मंगल बेस वन का अनावरण हुआ। और इसका जो उद्देश्य है वो है किशोर और जल्द ही पर्यटकों को यह बताना है कि इस ग्रह पर जीवन कैसा हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, उसका आंसर चीन है। तो चीन से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। चीन ने एक कृत्रिम सूर्य बनाया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत और चीन ने बीजिंग में 9वीं वार्षिक रक्षा और सुरक्षा वार्ता आयोजित की। भारत और चीन के बीच 14 दिवसीय सैन्य अभ्यास हैंड इन हैंड आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है, चीन ने चंद्रमा की दूरवर्ती सतह पर रोबोटिक क्राफ्ट लैंड करने के लिए पहला मिशन लॉन्च किया। भारत और चीन ने जन आदान प्रदान बैठक आयोजित की। चीन ने दुनिया भर में ब्रॉडबैंड इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए अपना पहला संचार उपग्रह लॉन्च किया। चीन ने अपने सबसे शक्तिशाली गैर परमाणु हथियार का परीक्षण किया। 16वीं रूस भारत चीन बैठक वुजेन में होगी। अब फ्रेंड्स, हम चीन के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। चीन की जो कैपिटल है वो है बीजिंग। चीन की जो करेंसी है वो है रेनमिनबी और the Chinese yuan also known as renminbi. और चीन के जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। इतने पॉइंट आपको चीन से याद रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का सेशन। फर्स्ट पॉइंट है, हाल ही में भारत ने छोईफेल कुंडलिंग मठ का पुनर्निर्माण किस देश में किया है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है option number C, Nepal. Nepal इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने नेपाल में छोईफेल कुंडलिंग मठ का पुनर्निर्माण किया है। और श्यालपा तेंजिन रिनपोछे ने सिंधु पालचौक जिले के लिसांखू गांव में नव पुनर्निर्मित मठ का उद्घाटन किया। और छोईफेल कुंडलिंग मठ की स्थापना 1946 में लिसांखू ग्रामीणों की सक्रिय दिशा और योगदान के साथ की गई थी 1946 में।
छोईफेल कुंडलिंग मठ की स्थापना 1946 में लिसांकू ग्रामीणों की सक्रिय दिशा और योगदान के साथ की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका आंसर नेपाल है, तो नेपाल से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। काठमांडू में एशिया प्रशांत शिखर सम्मेलन 2018 आयोजित किया गया। पांचवी दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ महिला चैंपियनशिप नेपाल में आयोजित की जा रही है। नेपाल ने अपने नागरिकों द्वारा भारत में खर्च राशि पर एक मासिक सीमा लगाई। नेक्स्ट है, न्यायमूर्ति चोलेंद्र शमशेर जेबी राणा ने नेपाल के सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार संभाला। नेपाल में एक महीने का फेस्टिवल ऑफ इंडिया शुरू हुआ है। अब फ्रेंड्स हम नेपाल के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। नेपाल की जो कैपिटल है वो है काठमांडू। नेपाल की जो करेंसी है वो है नेपाली रुपी। नेपाल के जो प्रेसिडेंट है वो है विद्या देवी भंडारी। तो इतने पॉइंट आपको नेपाल से याद रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के निदेशक मंडल में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी शायरी चहल। शायरी चहल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में उद्यमी शायरी चहल को नियुक्त किया है और चहल महिलाओं के लिए एक सामुदायिक मंच शीरोज की संस्थापक और सीईओ हैं। और पेटीएम पेमेंट्स बैंक जिसे अगस्त 2016 में निगमित किया गया था, इसने 2017 में औपचारिक रूप से अपना परिचालन शुरू किया। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के निदेशक मंडल में शायरी चहल को नियुक्त किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, नाम आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किसने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ दोपहिया बीमा उत्पाद की पेशकश की है? तो फ्रेंड्स इसका answer option number A Airtel payments bank. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। एयरटेल पेमेंट्स बैंक इसका राइट आंसर हो जाएगा। एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने शुक्रवार को भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ दोपहिया बीमा उत्पाद की पेशकश की है और यह उत्पाद लॉन्च के पहले चरण के दौरान माई एयरटेल ऐप और भारत भर में चालीस हजार से अधिक एयरटेल पेमेंट्स बैंक केंद्रों पर उपलब्ध है। और इस पेशकश में व्यक्तिगत दुर्घटना कवर, तीसरे पक्ष की देनदारियों के खिलाफ सुरक्षा और निरीक्षण मुक्त नवीकरण शामिल है। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के साथ दोपहिया बीमा उत्पाद की पेशकश की है। चलिए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में रेलवे बोर्ड के सदस्य सामग्री प्रबंधन के रूप में किसने पदभार संभाला? तो फ्रेंड्स इसका answer option number C VP Pathak. VP Pathak इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। श्री वीपी पाठक 1980 बैच के भारतीय रेलवे स्टोर सेवा अधिकारी ने रेलवे बोर्ड के सदस्य सामग्री प्रबंधन के रूप में पदभार संभाला और इस पद पर नियुक्त होने से पहले वह 12 जून 2018 से रेलवे बोर्ड के महानिदेशक आर एस के रूप में कार्यरत थे। श्री वीपी पाठक ने 1979 में मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान इलाहाबाद से सिविल इंजीनियरिंग में स्नातक की उपाधि प्राप्त की है।
तो आपको ये याद रखना है कि रेलवे बोर्ड के सदस्य सामग्री प्रबंधन के रूप में किसने पदभार संभाला है, नाम आपको याद रखना है, डायरेक्ट नाम पूछा जाएगा तो वीपी पाठक आपको आंसर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में अध्ययन गंगा नदी के विशेष गुणों को समझने के लिए जल गुणवत्ता और तलछट का आंकलन किसके द्वारा आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग और अनुसंधान संस्थान। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग और अनुसंधान संस्थान इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक अध्ययन में पाया गया है कि गंगा नदी के पानी में जीवाणुरोधी गुणों वाले जीवों का अनुपात काफी अधिक है। यह अध्ययन गंगा नदी के विशेष गुणों को समझने के लिए जल गुणवत्ता और तलछट का आंकलन 2016 में शुरू हुआ और राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग और अनुसंधान संस्थान द्वारा किया गया था। एक बार और रिपीट कर देता हूँ, एक अध्ययन में पाया गया है कि गंगा नदी के पानी में जीवाणु रोधी गुणों वाले जीवों का अनुपात काफी अधिक है। यह अध्ययन गंगा नदी के विशेष गुणों को समझने के लिए जल गुणवत्ता और तलछट का आंकलन 2016 में शुरू हुआ और राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग और अनुसंधान संस्थान द्वारा किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में टाटा स्पंज आयरन लिमिटेड ने अपने पंजीकृत कार्यालय को उड़ीसा के क्योंझर से कहां स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C Kolkata. Kolkata इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टाटा स्पंज आयरन लिमिटेड ने अपने पंजीकृत कार्यालय को उड़ीसा के क्योंझर से कोलकाता स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है। और टाटा स्पंज ने हाल ही में कोलकाता में 4090 करोड़ रुपए की लागत से उषा मार्टिन के इस्पात व्यवसाय का अधिग्रहण किया है। और 1991 में टाटा स्टील ने इपिकोल को पूरी साझेदारी का अधिग्रहण कर लिया और टाटा स्पंज टाटा स्टील की एक सहयोगी कंपनी बन गई। एक बार और रिपीट कर देता हूँ, टाटा स्पंज आयरन लिमिटेड ने अपने पंजीकृत कार्यालय को उड़ीसा के क्योंझर से कोलकाता स्थानांतरित करने का निर्णय लिया है। टाटा स्पंज ने हाल ही में कोलकाता में 4090 करोड़ रुपए की लागत से उषा मार्टिन के इस्पात व्यवसाय का अधिग्रहण किया है। 1991 में टाटा स्टील ने एपिकोल की पूरी हिस्सेदारी का अधिग्रहण कर लिया और टाटा स्पंज टाटा स्टील की एक सहयोगी कंपनी बन गई। अब फ्रेंड्स कहाँ से कोलकाता है तो वेस्ट बंगाल से रिलेटेड जो रिसेंटली Current Affairs है उस पर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। SSR oil and gas exploration and production limited को पश्चिम बंगाल में रानीगंज ब्लॉक में शेल गैस भंडार की खोज के लिए पर्यावरण मंजूरी मिली। पश्चिम बंगाल में युवा श्री अर्पण योजना शुरू की गई। नेक्स्ट है, जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी पश्चिम बंगाल में 1000 मेगावाट के टरगा पंप स्टोरेज को 5000 करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करेगी। असीम कुमार राय को पश्चिम बंगाल का लोकायुक्त नियुक्त किया गया।
नेक्स्ट है, पश्चिम बंगाल में भूमि सुधार विधेयक पारित किया गया। कोप इंडिया 2019 पश्चिम बंगाल में आयोजित किया जाएगा। तीन दिवसीय बंगाल फिश फेस्ट 2019 का उद्घाटन कोलकाता में किया गया। अब फ्रेंड्स हम पश्चिम बंगाल के इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। पश्चिम बंगाल की जो कैपिटल है वो कोलकाता। पश्चिम बंगाल के जो सीएम है वो है ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के जो गवर्नर है वो है केसरीनाथ त्रिपाठी। इतने पॉइंट आपको वेस्ट बंगाल से याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी 140। 140 का राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ये आपको याद रखना है। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक पिछले वर्ष 2018 में 138वें स्थान से दो अंक नीचे गिरकर 140 पर पहुंच गई है। 2018 में कितनी थी? 138 और 2019 में 140, तो दो अंक नीचे गिर गई है। रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स ने पत्रकारों के प्रति बढ़ते द्वेष को दर्शाते हुए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 जारी किया। नॉर्वे सूचकांक में सबसे ऊपर है। फर्स्ट पे कौन है? नॉर्वे। तो ये आपको याद रखना है, डब्ल्यू है नॉर्वे। और उसके बाद फिनलैंड एंड स्वीडन है। नॉर्वे, फिनलैंड और स्वीडन, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये आपको याद रखना है। एक बार और रिपीट करता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक 140 है 2019 में और 2018 में 138। फर्स्ट पे है नॉर्वे, सेकंड पे फिनलैंड और थर्ड पे स्वीडन। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में रास अल खेमा आर्थिक क्षेत्र के भारतीय व्यापार समुदाय में विशेष कॉरपोरेट राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो फ्रेंड्स इसका answer option number D Ravi Shastri. Ravi Shastri इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूर्व क्रिकेटर रवि शास्त्री को भारतीय व्यापार समुदाय के लिए विशेष कॉरपोरेट राजदूत रास अल खेमा आर्थिक क्षेत्र के रूप में नियुक्त किया गया और एक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में रवि शास्त्री यूएई में रास अल खेमा आर्थिक क्षेत्र के माध्यम से अपने संचालन को स्थापित करने या विस्तार करने के लिए अधिक भारतीय व्यापारिक नेताओं को आकर्षित कर सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है इसका आंसर रवि शास्त्री। चलिए फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2019 में भारत की चुनौती का नेतृत्व कौन करेगा? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है option number C Mirabai Chanu. Mirabai Chanu इसका राइट आंसर हो जाएगा, या आ होगा मीराबाई चानू होगा, इसको आप करेक्ट कर लें, मीराबाई चानू। ठीक है फ्रेंड्स, मीराबाई चानू होगा या आ होगा।
पूर्व विश्व चैंपियन मीराबाई चानू निगम्बो चीन में शुरू हुई एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2019 में भारत की चुनौती का नेतृत्व करेंगी। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन संघ द्वारा वजन श्रेणियों में बदलाव के बाद वह 48 किलोग्राम के बजाय 49 किलोग्राम वर्ग में प्रतिस्पर्धा करेंगी। पुरुष भारोत्तोलकों में भारत की उम्मीदें जेरेमी लालरिननुंगा पर होंगी। तो बेसिकली ये आपको याद रखना है कि एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2019 में भारत की चुनौती का नेतृत्व कौन करेगा, तो आंसर आपको करना है मीराबाई चानू। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है, हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक और सामाजिक कार्यकर्ता को Cleveland International Hall of Fame में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स इसका answer option number D Shri Srinath. Shri Srinath इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक और सामाजिक कार्यकर्ता को सिस्टम जीव विज्ञान, वैश्विक मुद्दों और सतत विकास में अनुप्रयोगों में उनके योगदान के लिए प्रसिद्ध क्लीवलैंड इंटरनेशनल हॉल में शामिल किया गया। और प्रोफेसर श्री श्रीनाथ को पांच अन्य doctor Akram Boutros, Ingrida Bubilis, Paul Buric, Richard Fleischman और मर्लिन मेडिगन के साथ इसमें शामिल किया गया था। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि किस भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक और सामाजिक कार्यकर्ता को Cleveland International Hall of Fame में शामिल किया गया है। फ्रेंड्स का आंसर आप करेंगे option number D Shri Srinath. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं हमारा आज का क्विज का क्वेश्चन। आज का जो क्विज का क्वेश्चन है वो है, हाल ही में सातवां चीन अंतर्राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी मेला कहाँ आयोजित किया गया? फ्रेंड्स का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इस क्विज का आंसर को डिस्कस करेंगे। आई होप फ्रेंड्स आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको फ्रेंड्स ये वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और स्टडी से रिलेटेड कोई व्हाट्सअप ग्रुप हो तो उस ग्रुप में आप इस वीडियो को जरूर शेयर कर दें। फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक जरूर करें और फ्रेंड्स बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। Thank you friends for watching, have a nice day, thank you.